आप सभी ने तो सुना होगा कि सूर्य अस्थ हो जाता है लेकिन अगर आपको कोई बोले कि बोलस्थ हो गई तो आप भी यही बोलेंगे क्या पागल हो गया है क्यों फैक रहा है तो इसी तरह से आज हम अपने एक वर्ड को याद रखेंगे इसके मीनिंग को हम देखते हैं कैसे हम याद रख सकते हैं तो इसे याद रखने के लिए हम इसे दो पार्स में डिवाइड कर देंगे यह मैंने इसे दो पार्ट में डिवाइड कर दिया है पहला वर्ड है B, O इससे हम याद रखेंगे बोल A, S, T है A, S, T से हम याद रखेंगे अस्त तो अगर कोई बोलेगा बोल अस्त हो गई तो हम बोलेंगे क्यों फैक रहा है तो बोस्ट का मिनिंग है डिंगे मारना या बढ़ा चड़ा के बोलना तो एक बर फिर देख लेते हैं बोस्ट को मिने दो पार्ट में डिवाइड कर लिया है B, O से है याद रखेंगे बोल बोल अस्त हो गई बोल अस्त हो गई तो ये अगर कोई बोलेगा तो हम बोलेंगे क्या बढ़ा चड़ा के बोल रहा है क्यों डिंगे मार रहा है तो चलिए देखिए इसका एक सेंटेंस देख लेते हैं तो ये इसका एक सेंटेंस है She was not boasting She really did it वो डिंगे नहीं हाक रही थी उसने सच में कर दिखाया था तो देखा कितना असान था इसे याद रखना और इसे संटेंस में यूज करना तो आज की वीडियो के लिए इतना ही कल फिर मिलेंगे नए वर्ड के साथ मेरी वीडियो को लाइक करना न भूलें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और जादा से जादा मेरी वीडियो को शियर करें थेंक यू